DISCLAIMER: We are not SEBI registered. Friend, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे channel Gain Again by Aman पर। आज इस वीडियो के अंदर बात करूंगा इंडिया की कुछ 5 एआई कंपनीज, क्योंकि एआई का अगर देखा जाए तो फ्यूचर काफ़ी ब्राइट नज़र आ रहा है। और यहाँ पे अगर देखें तो जो यूएस की कंपनी है NVIDIA, एआई के अंदर काफ़ी बड़े बड़े डील्स क्रैक करी इन्होंने। और वहाँ पे अगर देखें तो वहाँ पे चिपसेट्स बनाने में भी कंपनी का बड़ा योगदान है। तो NVIDIA कॉर्पोरेशंस की अगर बात करें तो ये तो लगातार तेज़ी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। इस पे मैंने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, सो वो जाके आप चेकआउट कर लो। उसमें मैंने इंडिया के दो सेमीकंडक्टर से जुड़े हुए स्टॉक्स को डिस्कस किया है। मेक श्योर कि आप उसे ज़रूर वॉच करें बिकॉज ऑफ द बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस वो है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ के जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी देखें NVIDIA का हाल तो यहाँ 5 दिन में 6% का डाउनफॉल, अभी भी आज के दिन भी अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला इस स्टॉक के अंदर, NVIDIA के अंदर। और यहाँ 6 मंथ में अगर आप देखेंगे तो 68% का जो है तेज़ी देखने को मिल रहा है और लगातार कंपनी का ये काउंटर जो है NVIDIA तेज़ होता हुआ नजर आ रहा है। बिकॉज ऑफ द कंपनी ने अपने क्वार्टरली नंबर्स अनाउंस किए और नंबर्स जो है एक्सपेक्टेशंस को बीट करते हुए नजर आए। ज़बरदस्त फैंटेस्टिक नंबर्स थे कंपनी के। उसके बाद से ये तेज़ी जो है कंटिन्यू है अभी तक। तो NVIDIA ज़रूर अभी भी फोकस में है और काफ़ी ज़बरदस्त इसके अंदर तेज़ी हमने देखी है। अब इंडिया के कुछ AI STOCKS जो कि एआई पे काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं, ठीक है, आने वाले टाइम में इन कंपनीज को एक ज़बरदस्त फ़ायदा हो सकता है। एआई किस तरीके से हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहा है वो सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। सो उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अगर हमारी वीडियोस पसंद आ रही है वीडियो को लाइक ज़रूर करें। फटाफट से करते हैं वीडियो की शुरुआत। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो एआई जो है ग्लोबल, ग्लोबली जो है काफ़ी ज़बरदस्त बड़ा मार्केट साइज़ है कंपनी का, ठीक है। और ये जो एआई का मार्केट साइज़ है ये जो है एनुअली सीएजीआर अगर देखेंगे तो 37.3% से ग्रो अप होता हुआ नजर आ रहा है और गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग 37.3% से 2023 से लेकर 2030 तक आगे भी इसी ग्रोथ रेट से ये कंपनी ग्रो होती हुई नजर आएगी। ये जो, ये जो सेक्टर है ये ग्रो होता हुआ नजर आएगा। तो इस वजह से भी एआई का सेक्टर काफ़ी ज़्यादा फोकस में आ जाता है। सो बेसिकली एआई करती क्या है? एआई जो है कंपनीज को हेल्प करती है थ्रू द कट एक्सपेंसेस, ठीक है, कि भाई जो पहले खर्चा होता था वो खर्चे को कम करने का काम जो है एआई करती हुई नजर आती है। जहां पे अगर आप देखा जाए तो एआई की मदद से चीज़ें बहुत ज़्यादा इजीली और जल्दी हो जा रही है, ठीक है। सो ये सब बेनिफिट्स के चलते जो है एआई पे काफ़ी बड़ी-बड़ी जाइंट जो कंपनीज हैं वो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट डालती हुई नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से जो है फ्यूचर में जो है एक अच्छे खासे जो है रिटर्न्स एआई के सेगमेंट में बनते हुए नजर आएंगे। सो इंडिया के टॉप 5 कंपनी जिन्होंने एआई पे दाव लगाती हुई नजर आ रही है, फटाफट से करते हैं डिस्कशन। सो सबसे पहले जो नाम निकल के आता है वो है HCL Tech। HCL Tech ने भी काफ़ी बड़े-बड़े जो है डील्स क्रैक करती हुई नजर आई है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 5 दिन में कंपनी का शेयर जो है देखा जाए तो एक महीने में चार साढ़े चार परसेंट भगा है। एक साल में अगर देखेंगे 52 परसेंट के रिटर्न्स बना के दिए हैं, वहीं पाँच साल में आप कंपनी को देखो 213 परसेंट के रिटर्न्स है। एक अच्छे खासे रिटर्न्स HCL tech ने बना के भी दिए हैं और कंपनी का अगर मार्केट साइज देखोगे तो बहुत बड़ा है, लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है, ठीक है। तो इस केस में क्या है कि आपका जो जो पैसे लूज करने वाली बात है वहाँ पे ये जो है ये थोड़ा सा एक स्टॉप लॉस की तरह काम करेगा। HCL tech large cap category की कंपनी है, बड़े अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा बड़ी करेक्शंस इन स्टॉक्स के अंदर नहीं देखने को मिलती है। हालांकि बहुत टाइम तक एक रेंज में कंपनीज काम करती हुई नजर आती है, फिर ब्रेकआउट होता है, फिर तेजी बनती है, तो इस तरीके का काम चलता रहता है। अभी HCL tech की अगर मैं कुछ बात करूँ तो यहाँ पे बड़े-बड़े कोलैबोरेशंस किए हैं कंपनी ने। देखोगे तो ए आई जनरेशन, ए आई के अंदर जो है जनरेशन ए आई में जो है कंपनी इन्वेस्टमेंट करती हुई नजर आई है। है partnership with SAP to develop solution for enable business of achievement better outcome of the accelerate business transformation. तो यहाँ पे देखा जाए तो HCL Tech ने पार्टनरशिप किया है SAP के साथ, ठीक है, जिसमें ये दोनों मिलकर साथ में HCL Tech और SAP मिलकर एक प्लान क्रिएट करेंगे जनरेशन AI पे, ठीक है, और उसको यूज़ करके सॉफ्टवेयर डेवलप करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। सो यहाँ पे जो है इन ये जो कंपनीज हैं ये साथ में मिलकर एआई पे काम करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो HCL Tech ने पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट भी किया है स्वीडन की एक कंपनी हैस्क्वाना ग्रुप्स के साथ, जहां पे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशंस को लेकर कंपनी काम करती हुई नजर आएगी। सो यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो ये पाँच साल का एग्रीमेंट कंपनी ने किया है। तो HCL technology बड़े-बड़े डील्स करती हुई नजर आ रही है। और वहीं पे अगर देखा जाए तो infosys को भी आप बिल्कुल फोकस में रखिए, because of the अभी देखा जाए तो कंपनी का जो है 12,500 करोड़ की मेगा डील जो होने वाली थी वो तो अभी थोड़ी सी कैंसिल होती हुई नजर आई है because of the sum of issues, sum of reasons, because लेकिन जो है अभी भी इनकी जो ऑर्डर बुक है वो काफ़ी बड़ी देखने को मिलेगी। अब ये जो, जो इतनी बड़ी और जो आने वाली थी जिसकी वजह से आपने करेक्शन ऑलरेडी देखा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉल्यूशंस पे आधारित ये बड़ी सी डील थी जो रद्द होती हुई नजर आई। 1.5 बिलियन डॉलर की ये डील थी जो कि अभी अगर देखा जाए तो ये तो जो है एकदम से खत्म होती हुई नजर आई है। बट इनके पास जो डील्स का है आंकड़ा वो काफ़ी बड़े-बड़े हैं। दूसरा नाम TCS भी है, TCS भी काफ़ी ज़बरदस्त जो है एआई पे काम करता हुआ नजर आ रहा है। अब इन दोनों की अगर ऑर्डर बुक की अभी बात करें अभी तो TCS के पास अगर देखा जाए तो Q three F Y twenty three तक कंपनी के जो पाइपलाइन है ऑलमोस्ट टेन बिलियन डॉलर के आसपास की थी क्वार्टर फोर तक, ठीक है, फोर्थ क्वार्टर में। और अभी अगर कंपनी का ऑर्डर बुक देखेंगे तो almost thirty four point one billion dollar का देखने को मिल जाएगा आपको, ठीक है। सो ए आई और यहाँ पे IT के अंदर जो है एक ज़बरदस्त का जो है फोकस बना के TCS के ऊपर भी आप चाहे तो रख सकते हैं। TCS भी एक ज़बरदस्त तरीके से ग्रो अप होते हुए नजर आ रही है। बड़ी कंपनियां क्यों डील कर यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, छोटी स्मॉल के माइक्रो कैप टाइप की कंपनीज क्यों नहीं, because of the in companies के पास कैपेबिलिटी है कि अपने आप को जो है सस्टेन कर पाए इन फील्ड, नए फील्ड्स के अंदर। और वहाँ पे अगर देखें तो ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट करके सबसे पहले जो डील जो क्रैक करेंगे, सबसे पहले जो इनोवेशंस लेके आ सकती हैं, वो है लार्ज कैप कैटेगरीज की कंपनीज जो स्मॉल कैप हाँ कर सकती हैं बट उनको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा उन चीज़ों को करने में। इनके पास रिसोर्सेज हैं, मैन पावर्स और बहुत ज़्यादा जो है टेक्नोलॉजी है, जिसकी वजह से जो है लार्ज कैप कैटेगरीज को बहुत ज़्यादा फोकस में रखा गया है। अभी देखा जाए तो इन्फोसिस के हाथ में भी अभी 2.1 बिलियन डॉलर के आसपास का क्यू थ्री क्यू फोर में ऑर्डर आने वाला था। अभी नेक्स्ट देखा जाए तो इनकी जो बुक वैल्यू है ऑलमोस्ट 9.8 बिलियन डॉलर के आसपास की देखने को मिलती है। दोनों का ही अगर देखा जाए तो एक अच्छा खासा ऑर्डर बुक आपको नजर आएगा इन कंपनीज का, और गाइडलाइंस भी काफ़ी ठीक ठाक कंपनीज की आती हुई नजर आई है। तीसरा जो स्टॉक है, आप WIPRO को भी जो है काफ़ी बिल्कुल भूले ना, फोकस में रख सकते हैं। WIPRO भी काफ़ी ज़बरदस्त करता हुआ नजर आ रहा है, इनके पास भी काफ़ी ज़बरदस्त डील्स आई। हालांकि स्लो डाउन जरूर चलता है ये काउंटर, बट अभी अगर देखा जाए तो क-, काफ़ी बड़े-बड़े डील्स कंपनी ने क्रैक किए और उसके बाद से एक अच्छी खासी इस ते-, इसमें तेज़ी भी बनती हुई नजर आई। छः महीने में 30% तक जो है ये शेयर तेज़ होता हुआ नजर आया। तो WIPRO को भी आप रडार पर रख सकते हैं चाहे तो। नेक्स्ट जो स्टॉक निकल के आएगा वो है LTIMindtree। LTIMindtree भी अगर देखा जाए तो ये भी एक लार्ज कैप कैटेगरी की कंपनी है और ये भी एआई से रिलेटेड काफ़ी सारे डील्स को क्रैक करती हुई नजर आ रही है। सो ये कुछ चार पांच कंपनीज जो हैं इनको आप रडार पर रख सकते हैं। अगर आप एआई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, एआई के फील्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो ये मेजर जो कंपनीज हैं काफ़ी बड़ा योगदान दे रही हैं एआई के फील्ड में। पहला नाम था HCL टेक्नोलॉजी का, दूसरा है infosys, TCS, WIPRO, LTI। तो ये बड़ी कंपनीज, बड़ी जाइंट्स जो है आने वाले टाइम में कुछ बड़ा करने वाली हैं, ठीक है। सो इन पे बिल्कुल आप फोकस बना के रख सकते हैं कि इन, जिन भी कैटेगरीज में आप जाएं लार्ज कैप कैटेगरी पे ही फोकस करें, बिकॉज ऑफ द ये कंपनीज का सबसे पहले कुछ बड़ा लेके आएंगी एआई से रिलेटेड, ठीक है। मेक श्योर कि ये वीडियो आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की एडवाइस जरूर लें। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।